वेल्कम बैक टुमाइ चैनल तो आपने आउटलाइन वाली वीडियो देख लिए अगर आपने वह वीडियो नहीं देखी तो पराई बटाना रहा है उस पर आप लोग जाकर देख सकते हैं तो आज मैं नीरा चोपडा जी की जो है शेडिंग कर रहा हूं तो आप लोग इसको आप लोग के हेर्स जा रहे हैं और बीच बीच में जो हाइलाइट से उसको भी छोड़ते रही हैगा ताकि आपके हेर्स रियलिस्टिक लगें तो मैं सबसे पहले इसको 4B पेंसिल से पूरे इसके जितने भी हेर्स हैं उनको शेट कर लूँगा फिर उसके बाद मैं जो हू हाइलाइट बीना टॉम्बो मोनो जीरे एरेजर के बना सकते हैं और इससे काफी रियलिस्टिक भी लगता है इसके बाद आप लोग ब्लेंड कर देंगे तो आप लोग को दगेगा कि देखें एद्दम हेर के स्ट्रोक्स आपको दिखने लगेंगे अब नीचे भी हम लोग ऐसी करेंगे बीच बीच में हाइलाइट शोड़ के बनाएंगे और नीचे जहां जहां पर हेर से वो लोग आप देखके जो है रिफरेंस इमेज को बनाते रहीएगा क्योंकि इसमें मेडल वगारा भी हो तो आपको थोड़ा दिक्कत होगी बनाने आप जो इनकी ऐसक उपर हेर सार है उसको बिना ले लेते हैं उसको बनाने लिवर फोर वी मेकाइंईकल यूँसकार ना हुए कि अब नहीं कर रहे हैं जिस डिर्येक्शन हम बाल जारहां उस डिर्यक्शन में हालाइट्स का एरिया छोड़ते हुए मैं होद लोग को मेहां थोड़ा सा हलकी पेंसिल आप लोग को चला देने हैं मैं 4B pencil से कर रहा हूं आप लोग 10B से भी कर सकते हैं अब देगे हाइलाइट देने कबाद मैं हलके से उस पर shade मार दे रहा हूं अब ये blend करने कबाद सारी strokes आपको दिखने लगेंगे लिकिन आप लोग जब इसको बना लिए उसके बाद भी आप लोग देखिएगा कि कहां कहां पर आप लोग को छोड़ दिया आप लोग ने अब आप लोग ने देखा होगा कि मैंने forehead को पर brush चला दिया और जो hairs का shade था उसी की मदद से जो है मैंने forehead को भी shade कर दिया है अब मैं इनकी eyebrows बनाओंगा realistic eyebrows कैसे बनाते हैं उसके उपर मैं वीडियो बना चुका हूँ उपर eye button आप लोग जाके देख सकते हैं बाद में तो मैं दोनों तरफ की पहले eyebrows बना लूगा फिर एके करके eyes बनाओंगा तो अब सबसे पहले मैं इस उसके बाद जो नीचे आगे उपर नीचे shades है उसको कर दूँगा मैं यहां पर मैं 4B pencil को यूज कर रहा हूँ और नीचे जो light shade है उसके लिए 2B pencil को यूज कर रहा हूँ अब नीचे की भी highlight वगएरा बना लिए और wrinkles भी बना लिए अब मैं इनकी nose को shade करूंगा nose को shade करने पहले आप लोग डार के रिये जितने हैं उनको आप लोग कर लिएगा यहां पर मैं जितने भी nostries वगएरा डार के रिया उनको मैं बना लूँगा 4B pencil की मदद से अब इसके बाद जैसे की मैंने आप लोग के पिछली वीडियों बताया था जहां जहां पर आप लोग को डार की रिया दिखें वहां टूबी pencil यहां थोड़ी dark pencil जैसे भी आप लोग sketch की pencil यूज़ कर रहे हैं उस हिसाफ से आप लोग shade दे के highlights भी देते हैं highlight देना बहुत ही ज़रूर है उससी आपको पता चलता है कि आपकी nose 3D है तो मैं आइस के उपर भी shade दे दिया right वाली है उसको भी मैं बना लेता हूँ उसके लिए भी मैं जो हूँ डार्क पेंसिल से पहले जितना भी area dark के उसको डार कर लोगा उसके बाद अंदर के light shades तो आप लोग काफी जादा जो है reference image को अच्छे से observe करके उसको बनाया करिए ताकि जो है एक एक shade आप लोगो समझ में आए आप लोग erase करके बनाया करिए अब मैं mouth बना रहा हूँ तो mouth में mouth opening बहुत ज़रूरी है सही से बनाना उसको आप लोग अच्छे से बनाईए अगर एक दम टाइम ले के अच्छे से अब उपर के लिष्ट में एकी shade है नीचे के लिष्ट में shade करेंगे तो नीचे के लिष्ट में 2-3 shade है और highlight भी है तो लिष्ट के नीचे साइड में जो है थोड़ी dark light से तो वहाँ जो है थोड़ा मैं 4B pencil से dark करूंगा उसके बाद जो highlight से वह बनाऊंगा मैं अब यह मैंने highlight जो बना दिये हैं अब जो लिष्ट अब इसमाइल जा रही थी वह भी मैंने बना दिया अब मैं पूरे face को जो है एजबी pencil की मदद से shade कर दूंगा एक layer में यह मैं एजबी pencil को use कर रहा हूं और जित्ते भी shade में पूरे face में मैं कर दूं अब मैं टीशू पेपर इसको इंगली में रोल करके blend कर रहा हूं अब इसके बाद मैं टूबी pencil यूज़ करूंगा और आप लोग पिच्चर को अच्छे सा observe करिए और देखे कहां कहां पर डार्क है तो वहां वहां पर आप लोग टूबी pencil से shades दे दिएगा अब आप यहां फिर वाटर कलर ब्रश को shade करते जाहिए मैं यहां फिंगर यूज़ कर रहा हूं थोड़ी थोड़ी जगह पर आप लोग ना यूज़ करिए अब जहां जहां पर फेस पर आप लोग को हाइलाइट दिख रही उससे हाइलाइट कर लिए नीडिवल एरेजर आप लोग अब मैं टूबी पैंसिल यूज़ कर रहा हूं और नेक के नीचे जो शेड़ आ रहे हैं डार्क वाले उसको मैं बना ले रहा हूं और वहां पर थोड़ी हाइलाइट भी उसको भी आप लोग दे दिएगा नीडिवल एरेजर की मदद से अब मैं इनके हैंड को बनाओंगा हैंड के लिए मैंने आप लोग पहले बता था कि एक एक फिंगर को आप लोग जो है अलग अलग बना रहा हूं सबसे पहले मैं एजबी की लेरिंग कर रहा हूं और जहां जहां पर फिर डार्क एरिया वहां पर मैं टूबी पैंसिल से ड आपको आपको कौन कौन सी पेंसिला यूस करना है कोई भी पार्ट बनाते ठाया है अपको असानी से बन जाएगा अब इनका hand भी complete होने वाला है बस मुझे last finger बनानी है उसमें भी एक single shade है आगे साइड में थोड़ा dark shade है उसको बना देना है बस हो गिया यह अब इसके बाद मैं इनके medal को color करूँगा उसके लिए मैं water color का use कर रहा हूँ water yellow color use कर रहा हूँ इसके उपर मैं golden glitter लगा दूगा ताकि यह gold medal अच्छा लगे और थोड़ा चमके तो मैंने glitter भी लगा दिया आप लोग कोई भी glitter यूज़ कर सकते हैं pencil color से ही बना सकते हैं बस आप लोग को इस चीज़ का छोटा से एक ध्यान देना है अब इसके बाद में थोड़ा सा ब्लैक एरिया उसके लिए मैं ब्लैक sketch pen का यूज़ कर रहा हूं आप लोग देख रहा होंगे तो यह ज्यादा ब्लैक करने के लिए सबसे बड़ीया तरीका यह होता है कि आप लोग करके कपड़ों को उससे sketch काफी अच्छे भी लगते हैं और मैंने इससे पहले भी काफी sketches बनाएं जिसमें मैंने नीचे के कपड़ों को कलर कर दिया उससे sketch वगारा काफी अच्छे लगने लगते हैं आप लोग ने देखा हुए जर्सी को पर company भी लिखी हुई तो company का नाम अब left side में मैंने पूरा shade कर लिया अब इसके बाद मैं जो हूँ पेंसिल लूँगा अपनी और जो metal के ओपर design वगारा बना हुआ उसको मैं बनाऊँगा उसके लिए मैं 4B mechanical pencil यूज़ कर रहा हूँ आप लोग wooden pencil भी sharp करके अच्छे से यूज़ कर सकते अब मैंने metal का design ही ब बनाऊँगा और जहां जहां पर आप लोग थोटी चोटी सी चीज़े देख रहे हैं वहां वहां पर जो है इसको बना दियेगा pencil की मदद से और ribbon के पास भी आप लोग देख सकते हैं मैं थोड़ा से area छोड़ दिया था उसको भी मैं shade कर दूँगा अब pencil से मैं इनकी chain कर दिया कर दिया ताकि जो है जर्सी वेगार आपकी realistic लगा मैं right side के तरफ color कर रहा हूं और यहां पर भी प्रोसीजर रखूंगा पहले मैं navy blue color कर दूँगा पूरे में उसके बाद जो है आप लोग नीचे देख रहे होंगे डिजाइन ही बना हुआ जिस पर जो है इंडिय मैं नीचे का जो है ब्रोज बनाओंगा जो कि जिस पर इंडिया बना हुआ है तो इंडिया इंडिया के color से हम लोग जो है इसको औरेंज करेंगे पहले फिर अंदर के side जो है इसको शेट कर देंगे अंदर भी थोड़ा जो है नहीं भी blue color है तो उसको भी करतेंगे अब ये ब्रोज भी complete हो चुका है तो राइट साइड में जो इंडिया का flag इनके shoulder पर उसको भी बना लेंगे उसको भी करते टाइम आप लोग जो है काफी अच्छे से धीरे धीरे शेट करिएगा ताकि आप लोग कोई भी खाचा या फिर डॉट छोड़ ना दे अब ये flag भी पूरी तरीके से complete हो चुका है अब इसके बाद जो है मैं white pencil का use करूँगा ताकि जितने भी जर्सी की area है उसको मैं blend कर सकूँ तो ये white pencil काफी जादा काम की होती है आप लोग को इसको फेकना नहीं है पहले हम लोग इसको फेक देते तो बच्पन में लेकिन अ अब मैंने जहां बाहर का थोड़ा एरिया थोड़ा गंदा हो गया तो उसको भी मैंने एरेस कर लिया और ये sketch पूरी तरीके से complete हो चुका है तो आज की वीडियो में इतना ही होब आपको समझ आएगो कि मैंने इसको कैसे बना है आप लोग भी इसको इसको इसली बना सकते ह आप लोग को जितने भी मैंने steps बताएं उसको आप लोग फॉलो करते जाए और असानी से आप लोग बना लिए और मैंने जो फोटो बनाई इसका मैंने description में लिंक डाल दिया ताकि आप लोग डाउनलोड कर सके और मैंने इस्टाग्राम का भी लिंक डाल दिया ताकि आप अगर ये वीडियो को informative लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को like कीजिए और share कीजिए मिलता है आप से नेक्स वीडियो में तब तक लिए आप प्रेक्टिस करते रहिए झाल झाल झाल